Hello and welcome to my Python tutorial. इस tutorial में हम Membership Operator के बारे में पढ़ेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए एंड इमीडिएट अपडेट्स के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। Membership operators are used to test whether a value or a variable is found in a sequence or not. Membership operator वो ऑपरेटर्स होते हैं जो कि ये चेक करते हैं कि हमारी जो वैल्यू है वो जो Python में अवेलेबल सीक्वेंस डेटा टाइप्स हैं उसमें है कि नहीं। Python में हमारे पास जो अवेलेबल सीक्वेंस डेटा टाइप्स हैं वो हैं string, list, tuples, sets and dictionaries. Membership operator returns a boolean value. Membership operator जब ये चेक कर लेता है कि वैल्यू सीक्वेंस डेटा टाइप में है कि नहीं, उसके बाद जो वैल्यू रिटर्न करता है वो एक बूलियन वैल्यू होती है। Python में हमारे पास दो Membership Operator है, एक है इन ऑपरेटर और दूसरा है not in. In membership operator क्या करता है, ट्रू रिटर्न करेगा अगर हमारी वैल्यू या वेरिएबल जो हमने सीक्वेंस डेटा टाइप लिया है उसमें होगी, उसमें मतलब हमें मिल जाती है तो वो ट्रू रिटर्न कर देगा। And not in membership operator क्या करता है, वो उस केस में रिटर्न करता है ट्रू जब हमारी जो वैल्यू होती है वो सीक्वेंस डेटा टाइप में नहीं होती है। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि जैसे यहाँ पर ये Python लिया है मैंने, एक स्ट्रिंग ली है और उसको चेक करवाया एक लिस्ट में जिसमें हमारे पास एक एलिमेंट Python है, एक जावा है एंड एक जावास्क्रिप्ट है। तो यहाँ पर मैंने इन ऑपरेटर लगा रखा है। अब ये जो ऑपरेटर होगा ये ये चेक करेगा कि हमारी ये जो लिस्ट मैंने ली है इसके अंदर जो मैंने चेक करने के लिए एक वैल्यू दी है Python, वो है कि नहीं। यहाँ पर हमें दिख रही है कि Python इस लिस्ट के अंदर एग्जिस्ट कर रही है, इसलिए ये जो Membership Operator है ये हमें ट्रू रिटर्न कर देगा। दूसरा हमारा Membership Operator है नॉट इन ऑपरेटर। तो यहाँ पर मैंने एक वैल्यू ली है रूबी एंड उसे एक लिस्ट में चेक करवाया जिसमें हमारे पास एलिमेंट है Python, जावा एंड जावास्क्रिप्ट। तो हमारे पास रूबी इस लिस्ट में एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, इस वजह से नॉट इन Membership Operator है वो क्या रिटर्न कर देगा, true. Because not in membership operator तभी ट्रू रिटर्न करेगा जब जो हम पर्टिकुलर वैल्यू उसे दे रहे हैं वो जिस लिस्ट में चेक करवा रहे हैं वो उस लिस्ट में एग्जिस्ट नहीं करती होगी। अब हम एक प्रोग्राम के थ्रू इन दोनों Membership Operators के बारे में पढ़ेंगे। मैंने अपना वी एस कोड ओपन कर लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, सबसे पहले मैं एक वैल्यू लेता हूँ, मैं प्रिंट लगा रहा हूँ क्या, Python. अब हम एक Membership Operator लगाएंगे एंड उसे किसमें चेक करवाएंगे इस वैल्यू को Python की एक लिस्ट में, Python Java and JS. मैं फ़ाइल को सेव करता हूँ एंड मैं इसे रन करवाता हूँ। तो देखिए हमारे पास क्या आ रहा है, ट्रू, because Python exist कर रहा है। अब अगर मैं क्या करूँगा, मैं इस Python को एक स्ट्रिंग में भी चेक कर सकता हूँ। जैसे कि मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर हेलो Python मैंने ये दे दिया। मैं फाइल को सेव करता हूँ एंड मैं इसे रन करवाऊंगा तो देखिए अगेन ट्रू आ रहा है। इवन हम एक सिंगल वर्ड को भी चेक कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर ले लिया ई, जो कि इधर आ रहा है। मैं फाइल को सेव करता हूँ तो ये देखिए ट्रू आ रहा है। ऑल्सो हम इन्हें वेरिएबल्स में भी ले सकते हैं। जैसे मैंने ले लिया a is equals to twelve, twelve and b में हमने एक लिस्ट ले ली twelve, thirteen, hello and Python. अब मैं प्रिंट करवाता हूं ए इन बी। फाइल को मैं सेव करता हूं एंड मैं रन करवाता हूं तो देखिए हमारे पास ट्रू आ रहा है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर वैल्यू चेंज, चेंज कर दूं 14, तो उस केस में ये फॉल्स रिटर्न कर देगा। ये देखिए फॉल्स रिटर्न कर रहा है because हमारा जो 14 है वो इस लिस्ट में नहीं है। ऑल्सो हम सेट्स भी ले सकते हैं because set भी एक सीक्वेंस डेटा टाइप है। मैं यहाँ पर वैल्यू चेंज कर देता हूँ, मैं दे देता हूँ हेलो। ये देखिए ट्रू रिटर्न कर रहा है। अगर मैं एक और ओ लगा दूं तो इस तरीके की स्ट्रिंग, मतलब हेलो जो हमारा दो ओ वाला हेलो है वो तो इसमें नहीं है, या फिर हम क्या कर देते हैं रूबी कर देते हैं, वो तो इसमें नहीं है। अब ये जो रूबी हमने वैल्यू पास करी है वो इस लिस्ट में तो नहीं है, इसलिए ये क्या आ जाएगा फॉल्स। ये देखिए ये सेट में नहीं थी ना ये रूबी वैल्यू, इस वजह से क्या आ गया फॉल्स। ऑल्सो हम चेक कर सकते हैं, हम टपल्स में देख सकते हैं। टपल में मैं यहाँ पर रूबी लिख देता हूँ अभी, रूबी। फाइल को मैं सेव करता हूँ एंड मैं इसे रन करवाता हूँ तो देखिए ट्रू आ रहा है because हमारे टपल में रूबी एलिमेंट एग्जिस्ट कर रहा है। लेकिन अगर मैं इधर जावा लिख दूंगा तो जावा मैंने लिख दिया इधर, अब ये देखिए फॉल्स आ रहा है because जावा हमारे टपल में एग्जिस्ट नहीं कर रहा। तो आप लोगों ने देखा हमने किस तरह से अलग-अलग तरीके के सीक्वेंस में चेक करवा सकते हैं कि ये पर्टिकुलर वैल्यू इसमें एग्जिस्ट कर रही है कि नहीं। ऑल्सो हम डिक्शनरी में भी चेक कर सकते हैं। मैं डिक्शनरी ले लेता हूँ यहाँ पर एक, One Python two Java and three JS. मैं फ़ाइल को सेव करता हूँ। अब अगर मैं जावा के साथ इस डिक्शनरी को टेस्ट करवाऊँगा तो हमारे पास रिटर्न आएगा फॉल्स। अभी मैं बताता हूँ क्यों फॉल्स आएगा। मैं रन करवाता हूँ, ये देखिए हमारे पास क्या आ रहा है, फॉल्स। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि डिक्शनरीज में हमारी कीज़ को देख करके वैल्यू को इन ऑपरेटर डिसाइड करता है कि ये की इस डिक्शनरी में एग्जिस्ट कर रही है कि नहीं। मतलब यहाँ पर वैल्यूज़ की चेकिंग नहीं होती, यहाँ पर कीज़ की चेकिंग होती है डिक्शनरीज में। तो यहाँ पर मैं क्या कर देता हूँ, एक की पास कर देता हूँ टू। अब मैं फाइल को सेव करता हूँ एंड इसे अब रन करवाऊँगा तो देखिए हमारे पास क्या आ रहा है, ट्रू, because to जो की है वो इस डिक्शनरी में एग्जिस्ट कर रही है। ऑल्सो मैं थ्री के लिए करवाता हूँ और तब सेव करके रन करवाऊँगा तो देखिए यहाँ पर ट्रू आ रहा है। लेकिन अगर मैं इसमें फोर दे दूँ, जो कि एक ऐसी की है जो इस डिक्शनरी में एग्जिस्ट नहीं कर रही है, जिस वजह से क्या रिटर्न आ जाएगा, फॉल्स। ऑल्सो मैं अब आप लोगों को एक बात और बता दूँ कि जैसे मैंने यहाँ पर क्या ले लिया, A is equals to capital E and B में दे दिया मैंने B, B is equals to hello students and अब मैंने चेक किया प्रिंट ए इन बी। अब ये क्या अपर केस ई और हम चेक कर रहे हैं इस वाली स्ट्रिंग में। इस स्ट्रिंग में एक लोअर केस ई तो है लेकिन एक अपर केस ई नहीं है, तो इस वजह से रिजल्ट क्या आना चाहिए, फॉल्स। बिकॉज इन ऑपरेटर एक केस सेंसिटिव सर्च करता है, जिस, जिसमें सर्च करते वक्त ये ध्यान रखा जाता है कि जो हमने वैल्यू पास की है वो अपर केस में है या लोअर केस में है। ये देखिए फॉल्स आ रहा है, बट अगर मैं यहाँ पर स्मॉल ई दे दूंगा तो हमारे पास क्या रिटर्न होकर के आ जाएगा, ट्रू। ऑल्सो यही चीज़ हमारे पास list, set, tuple and dictionaries में भी यही चीज़ होती है। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, हेलो पास कर देता हूँ एंड Python ये पास कर देता हूँ और मैं यहाँ पर सर्च क्या करवाता हूँ, Python. अब मैं फाइल को सेव करूँगा एंड मैं इसे रन करवाऊँगा तो देखिए फॉल्स आ रहा है, बिकॉज यहाँ पर Python हम किस केस में पास कर रहे हैं, लोअर केस में, एंड जिसका जो पी है वो भी किसका है, लोअर केस का। लेकिन यहाँ पर जो लिस्ट में हमारे Python लिखा हुआ उसमें जो पी है, पी कैरेक्टर है, वो किसमें है, अपर केस में। अब हम नॉट इन मेंबरशिप ऑपरेटर के बारे में पढ़ते हैं। नॉट इन मेंबरशिप ऑपरेटर को हम किस तरह से लगाते हैं, मैंने क्या लिया, A is equals to capital E and B is equals to hello world, ये दे दिया मैंने। अब मैं कराता हूँ प्रिंट ए हम जिस तरह से इन Membership Operator को लगा देते, उसी तरीके से हम not in को लगा देते हैं। मैं not in लिख देता हूँ। अब ये क्या करेगा? ये ये चेक करेगा कि ये जो अपर केस ई है, वो क्या इस वैल्यू में, इस सीक्वेंस में जो हमने पास किया है, उसमें एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा? नहीं कर रहा है। इसलिए ये क्या रिटर्न करेगा? ट्रू तो मैं यहाँ पर फ़ाइल को सेव करता हूँ एंड मैं इसे रन करवाता हूँ तो देखिए ट्रू आ रहा है। बट अगर हमने लोअर केस ई ले लिया तो ये क्या रिटर्न कर देगा? फॉल्स ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ because lower case ई इसमें एग्जिस्ट कर रहा है। एंड not in का क्या काम होता है? Not in का काम ये देखना होता है कि हमने जो वैल्यू पास की है, वो उसमें नहीं होनी चाहिए। एंड इन Membership Operator का ये काम होता है कि वो जो वैल्यू हमने दी है चेक करने के लिए, वो उस पर्टिकुलर सीक्वेंस डेटा टाइप में होनी ही चाहिए। मैं एक लिस्ट का एग्जांपल और ले लेता हूँ। मैं यहाँ पर दे देता हूँ जावा एंड मैं यहाँ पर एक लिस्ट पास करता हूँ Python Java and JS अब मैं चेक करता हूँ कि क्या ये इसमें है कि नहीं है। है बिल्कुल स्टिल कर रहा है एग्जिस्ट कर रहा है। मैं इसकी वैल्यू चेंज कर देता हूँ Ruby file save and run तो ये देखिए ट्रू आ रहा है because Ruby is not exist in this list हम ये काम टपल्स में भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर टपल दे देता हूँ एंड यहाँ पर वैल्यू बदल करके दे देता हूँ जैंगो तो देखिए नहीं एग्जिस्ट कर रहा है और जिस वजह से उसने क्या रिटर्न कर दिया? ट्रू हम सेट्स के लिए भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए क्या रिटर्न कर रहा है? True because Django is not exist in this set but अगर हम जावा देंगे तो क्या रिटर्न कर देगा? False false because Java is exist in this set data type also हम डिक्शनरी के लिए भी चेक कर लेते हैं। मैं यहाँ पर दे देता हूँ one colon Python two colon Java three colon J S हम यहाँ पर दे देते हैं थ्री एंड मैं फ़ाइल को सेव करवाता हूँ एंड इसे रन करवाता हूँ। तो ये देखिए ये फॉल्स आ रहा है because जो थ्री की है हमारी, वो क्या कर रही है? इस डिक्शनरी में एग्जिस्ट कर रही है और हमने not in operator लगाया जो जो कि ये चेक करता है ये वैल्यू इसमें नहीं होनी चाहिए बट ये वैल्यू इसमें है, इसलिए हम यहाँ पर फोर की को चेक करवाते हैं। सेव एंड रन, तो देखिए ट्रू आ रहा है। तो आप लोगों को Membership Operator के बारे में इस tutorial के थ्रू क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से हमारे पास दो Membership Operator होते हैं, इन एंड not in. जो इन Membership Operator होता है वो ये चेक करता है कि हमारी वैल्यू एग्जिस्ट करती है कि नहीं, जो हमने सीक्वेंस डेटा टाइप में चेक करवाने के लिए दिया है। एंड not in जो ऑपरेटर होता है हमारा मेंबरशिप, वो ये चेक करता है कि ये जो वैल्यू हमने पास करी है या चेक करवाने के लिए जो वैल्यू दी है वो उस सीक्वेंस डेटा टाइप में नहीं है। होप आपको चीज़ें समझ आई होंगी। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या आप लॉग इन कर सकते हैं W W W dot Learn2EARN Labs dot com slash contact us dot P H P. हम आपकी क्वेरी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you.